अब देखिए माँ के दूध का महत्व। तो माँ के दूध का महत्व क्या है? शिशु को जन्म देने के बाद तीन चार दिनों तक पीले रंग का द्रव निकलता है जिसे कोलेस्ट्रम कहते हैं, ठीक है। और ये कोलेस्ट्रम बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है, बहुत ही ये ग्रोथ के लिए इम्पोर्टेंट होता है, ये रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाता है, है ना। तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिससे ये जिस जिसकी वजह से माँ के दूध का इम्पोर्टेंस है, ठीक है, इम्पोर्टेंस ऑफ Brest Milk. अब देखिए कोलेस्ट्रम में एंटीबॉडीज़ तथा श्वेत रक्त कणिकाएं यानी W B C, white blood cells, ठीक है, काफ़ी अधिक होती हैं, जो कि जो इन्फेंट होता है, जो कि शिशु होता है, उसको इन्फेक्शन से रक्षा करती हैं, ठीक है, इन्फेक्शन यानी संक्रमण से। फिर माँ का दूध शिशु के लिए सर्वाधिक पौष्टिक और संतुलित आहार है, ठीक है। सबसे ज़्यादा जो पौष्टिक होता है इसमें वो सारे न्यूट्रिएंट्स उतने ही मात्रा में होते हैं जिस मात्रा में चाहिए होते हैं, तभी वो बैलेंस डाइट होता है, ठीक है। यह सुरक्षित और आसानी से उपलब्ध है, ये बहुत ही आ, मतलब इजीली अवेलेबल हो जाता है, ठीक है, और साथ में ये सिक्योर भी है, है ना, इसमें किसी तरह की इन्फेक्शन की या किसी तरह की डर नहीं होता है, ठीक है। एलर्जी से सुरक्षा करता है, एलर्जी जो भी होती है ना, जैसे किसी को काउ मिल्क से है, किसी को है ना, तो उन सबसे भी रक्षा करता है, ठीक है। तो ये प्रदूषण रहित होता है, क्योंकि किसी बर्तन में रखने से दूध है ना, बर्तन साफ है कि नहीं है, उबाला गया है पूरा या नहीं गया है ना, तो मतलब किसी तरह से दूषित नहीं होता है, ठीक है। तो ये अच्छी बात होती है। फिर उसके अलावा माँ का दूध जो है वो फाइनेंशियल, अगर फाइनेंशियल तरह से भी देखिए, अगर आर्थिक दृष्टि से भी देखिए तो भी ये बहुत ही बेनिफिशियल होता है, ठीक है, खरीदने की ज़रूरत नहीं होती है, ठीक है। फिश इन्फेंट के लिए सभी आवश्यक तत्व उचित मात्रा में, है ना। देखिए आपको पता है बैलेंस डाइट सिर्फ वही नहीं होता कि आपको सारे तत्व मिल रहे हैं, सारे तत्व जिस मात्रा में मिलना चाहिए, जिस जिस क्वांटिटी में होना चाहिए, है ना, उसमें मिले तब वो बैलेंस डाइट होता है। तो ये जो माँ का दूध होता है वो बच्चों के लिए बहुत ही अच्छा होता है, क्योंकि उसमें सारे तत्व तो होते ही हैं, साथ में वो बहुत ही अच्छी क्वालिटी में होते हैं, जिस क्वालिटी में शिशु को चाहिए होता है, ठीक है। फिर भावनात्मक संबंध दृढ़ यानी इमोशनल अटैचमेंट भी होता है जब माँ दूध पिलाती है तो, और इससे जीवन रक्षक तत्व भी मिलते हैं ना, मैंने बताया भी था कोलेस्ट्रम में होते हैं ना एंटीबॉडीज, एंटीबॉडीज थोड़ा सा, और ये रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाते हैं। तो फिर माँ का दूध बच्चे के कोमल पाचन तंत्र के अनुकूल होता है। बच्चे का जो आ, मतलब पाचन तंत्र होता है, डाइजेस्टिव सिस्टम होता है, वो इतना हार्ड हार्ड चीज़ें वो पाचन पा, पचा नहीं पाता, ठीक है, डाइजेस्ट नहीं कर पाता। तो इसके लिए माँ का दूध अच्छा होता है, ठीक है। आरंभ में मतलब शुरू में माँ का दूध पतला होता है, जैसे जैसे देखो चूँकि ये नेचुरल है, जैसे जैसे माँ का दूध पहले तो पतला होता है, पर जैसे जैसे बच्चों के अंग मैच्योर होने लगते हैं ना, उनकी बॉडी मेच्योर होने लगती है और उन्हें और भी चाहिए होते हैं न्यूट्रिएंट्स और बहुत चाहे मतलब अच्छी क्वालिटी में चाहिए होते हैं, उस समय दूध भी गाढ़ा होने लगता है, ठीक है, और मात्रा भी बढ़ जाती है। फिर माँ का दूध है ना तो गर्म होता है और ना ठंडा होता है, ठीक है, उचित तापमान पर होता है, उसको गर्म करने की भी ज़रूरत नहीं और गर्म ज़्यादा हो गया ठंडा करने की भी ज़रूरत नहीं, ठीक है। ऐसे ही विभिन्न प्रकार के अगर मिल्क से तुलना करें यानी कंपेयर करें तो देखेंगे कि माँ का दूध जो है उसमें जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं, चाहे वो कैलोरी है, प्रोटीन है, फैट है, है ना, वो लगभग काउ मिल्क से मिलता है। तो अगर कभी भी माँ का दूध ना मिल पाए या कुछ ऐसी परिस्थितियाँ होती हैं जिसमें माँ का दूध नहीं मिल पाता, तो काय काउ का दूध, काउ मिल्क बेस्ट होता है, ठीक है।